Hello friends, welcome to creating wealth. तो आज हम बात करेंगे फार्मास्यूटिकल स्टॉक्स के बारे में और जानेंगे कि कंपनी किन प्रोडक्ट्स में जो है डील करती है और इसके चार्ट का किस तरीके से जो है आपको एक बिहेवियर देखने को मिल सकता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो कंपनी का नाम है बाल फार्मा। बाल फार्मा की अगर बात करें तो कंपनी जो है दो सेगमेंट में अपना बिजनेस जो है करती है, API एंड फॉर्मुलेशन। तो यहाँ पे अगर बात करी जाए API और फॉर्मुलेशन दोनों सेगमेंट्स की, तो आप देख रहे होंगे मार्केट के अंदर जो एक बेहतर डिमांड जो देखने को मिली थी API सेक्टर के अंदर और फॉर्मुलेशंस के अंदर ड्यू टू कोविड, तो एक अच्छा खासा इस कंपनी में ने जो कंपनी ने भी जो है एक अच्छा खासा जो है परफॉर्म करके दिखाया है उस एरिया में। हालांकि बहुत से स्टॉक्स तो जो है Multibagger बन गए उस टाइम पे, आ, कहीं ना कहीं इस कंपनी ने भी जो है एक बेहतर प्रदर्शन किया है। लेकिन आने वाले टाइम में क्या ये उस चीज को जो है रिटेन कर पाएगी या किस तरीके का जो है इसका Future रह सकता है, उसके बारे में जो है एक बात करेंगे। दूसरी बात है कि इनका जो रेवेन्यू है एक्सपोर्ट लेवल पे एक्चुअली ज्यादा आता हुआ दिखता है, तो करीब 50% प्लस जो है इनका रेवेन्यू एक्सपोर्ट लेवल से जो है आता हुआ दिखा है, एक्सपोर्ट से जो है रेवेन्यू इनका ज्यादा आता है। हालांकि अगर बात करी जाए तो काफी जो कंपनियां हैं जो, अ, अपना फार्मास्यूटिकल वाली हैं, मोस्टली कंपनीज का जो आप देखेंगे तो रेवेन्यू एक्सपोर्ट से ही ज्यादा आता है, यूएस यूरोप के एरिया से। तो उनमें से ये कंपनी, हालांकि इनके प्रोडक्ट की अगर बात करें तो मैं आपके सामने जो है इनके प्रोडक्ट्स रखता हूँ। इंटरनेशनल लेवल पे अगर आप देखेंगे तो ये काफी जो है API जो है कंपनी एक्सपोर्ट करती है, और एक्सपोर्ट भी आप देखेंगे तो Japan, Australia, Spain, UK, Canada, Nigeria, काफी जो है कंट्रीज के अंदर जो है कंपनी अपनी प्रोडक्ट्स को जो है जो है एक्सपोर्ट करती है। और इनके पास में काफी तरीके के जो है सेगमेंट हैं, जिसमें anti histamine and platelet inhibitor, anti diabetic, anti convulsant convulsant, इस तरीके के जो है। और इनके अगर प्रोडक्ट्स की अगर बात करी जाए तो ये प्रोडक्ट है कंपनी के पास में, तो काफी जो है एक लंबी लिस्ट है प्रोडक्ट्स की अगर बात करें तो। और कुछ प्रोडक्ट्स जो है अंडर R&D भी चल रहे हैं। तो यहाँ पे अगर बात करें तो API का सेगमेंट इनका एक अच्छा खासा जो है बना हुआ है। और गवर्नमेंट ने जिस तरीके से जो है API के सेगमेंट पे जो पीएलआई स्कीम जो है एक लॉन्च की है, तो कहीं ना कहीं ये कंपनी भी जो है शायद उससे आगे आने, आने वाले टाइम में जो है फायदा उठाती हुई दिखे। और ये वाला जो बिजनेस इन्होंने जो स्टार्ट किया है वो करीब 1996 से जो है बिजनेस इन्होंने जो है स्टार्ट किया है इसका। एंड साथ ही साथ अगर बात करें फॉर्मुलेशंस, तो फॉर्मुलेशंस का भी जो है कंपनी काम कर रही है। तो काफी तरीके की tablet, capsule, syrup, suspension, IV infusions, तो इस तरीके क्रीम्स, ऑइंटमेंट्स, तो काफी तरीके के प्रोडक्ट जो है कंपनी बनाती है। और मोर देन 200 formulations जो है बनाती है 20 डिफरेंट थेरापेटिक सेगमेंट के लिए। और स्ट्रॉन्ग प्रेजेंस है इनकी Africa, South East Asia, Middle East and Latin America वाले एरिया में।
एंड अगर डोमेस्टिक मार्केट की अगर बात करें तो डोमेस्टिक मार्केट में भी जो है फार्मास्यूटिकल कंपनी जो है एक स्पेशलाइजिंग है prescription drugs, branded formulations, API, generic and OTC product. And साथ के साथ अगर बात करें तो ये कंपनी जो है आयुर्वेद वाले भी प्रोडक्ट जो है बना रही है। तो ayurvedic प्रोडक्ट भी जो है कंपनी जो है कुछ प्रोडक्ट जो है बना रही है। तो ये सब मिला के अगर देखेंगे तो आप एक बेहतर जो है प्रोडक्ट पोर्टफोलियो इनका दिखेगा आपको API सेक्टर में। हालांकि एक और ब्रॉड रेंज में है, ऐसा नहीं है कि छोटा मोटा प्रोडक्ट पोर्टफोलियो है, एक ब्रॉड रेंज का पोर्टफोलियो है। हालांकि स्मॉल कैप कंपनी है लेकिन ब्रॉड रेंज का जो है इनका पोर्टफोलियो है। ग्रोथ है, इमर्जिंग कंपनी जो है हम कह सकते हैं कि इमर्जिंग कंपनी है अगर सही से अगर इसको जो है मेंटेन किया जाए। और आगे जो ग्रोथ है API सेक्टर के अंदर, फार्मा सेक्टर के अंदर, अगर उनको सही से अगर मैनेज किया जाए तो कहीं ना कहीं ये कंपनी जो है एक बेहतर परफॉर्मेंस आने वाले टाइम में जो है करती हुई दिखा करके दिखा सकती है। यहाँ पे अगर बात करें तो इनके पास में मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी सिक्स हैं और जिनके बारे में अगर बात करूं तो API formulation and herbal products भी जो है कंपनी बना रही है, जैसा मैंने आपको जो है बताया। तो यहाँ पे अगर यूनिट की अगर बात करें तो इन पे दो बेंगलोर के अंदर हैं, एक पुणे, एक रुद्रपुर, फिर सांगली, फिर उदयपुर। तो इस तरीके से इनके पास कुल मिला के छह जो है मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज मौजूद हैं। तो ऐसा नहीं है कि एक दो मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज है, तो हालांकि एक अच्छी खासी जो है मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज जो है कंपनी के पास में मौजूद है। <clears throat> अब बात करें अगर API के प्रोडक्ट की, जो मैंने आपके सामने ऑलरेडी जो है रखे ही हुए हैं, और ये तीन मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज जो है बेंगलोर, सांगली, उदयपुर में जो है ये इनका ये वाले जो प्रोडक्ट हैं वो बनते हैं। ये वाले सारे सारे के सारे प्रोडक्ट जो है यहाँ बनते हैं। एंड API के अगर और भी जो प्रोडक्ट हैं आप देख सकते हैं यहाँ पे API इंटरमीडिएट्स एंड फॉर्मुलेशन वाले प्रोडक्ट जो है इनके तीन प्लांट में फॉर्मुलेशन का काम चलता है, तीन प्लांट में API का जो है काम चलता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप पैरासीटामोल, आईवी और आईबीप्रोफेन, निमोस्लाइड, तो काफी तरीके के जो है फॉर्मुलेशंस पे जो है कंपनी काम करती है। तो काफी तरीके के जो है प्रोडक्ट हैं इनके, अच्छा खासा जो है एक प्रोडक्ट पोर्टफोलियो है कंपनी का। फॉर्मुलेशंस प्रोडक्ट आप देख सकते हैं यहाँ पे। एंड कंपनी जो है आयुर्वेद वाले भी जो है प्रोडक्ट बना रही है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो इनके पास में जो है एक अनारशा और न जाने काफी तरीके के जो है इनके प्रोडक्ट हैं इसमें, Ashwamedh, raise the spirit and body. तो अगर प्रोडक्ट्स की अगर बात करी जाए तो मैं आपके सामने जो है रखूं तो आप देख सकते हैं एक अच्छा खासा प्रोडक्ट पोर्टफोलियो है इनका ayurvedic वाले सेगमेंट में, आप देख सकते हैं ये सारा का सारा जो प्रोडक्ट पोर्टफोलियो है ये सारा का सारा जो है ayurvedic वाले सेगमेंट के अंदर है। तो इस चीज को भी अगर देखा जाए तो थोड़ा डाइवर्सिफाई प्रोडक्ट पोर्टफोलियो भी है company का। अब बात करें थोड़ा फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री की, तो फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री की अगर बात करिए तो इंडिया की जो रैंक है वो है थर्ड वर्ल्ड वाइड। तो हमारे इंडिया से एक अच्छा खासा जो है एक फार्मा प्रोडक्ट जो है एक्सपोर्ट होता है, तो वैल्यू है, ऐसी बात नहीं है छोटी मोटी जो है वैल्यू है, अच्छी खासी जो है वैल्यू है। और एक अच्छा खासा स्ट्रॉन्ग नेटवर्क है, 3000 drug companies and 10,500 manufacturing units हैं इंडिया। और आने वाले टाइम में मुझ-, मुझे लगता है कि और भी जो है ये ब्रॉड लेवल पे जो है काम होता हुआ दिखेगा इंडिया के अंदर। और यहाँ पे एक्चुअली क्या है, low cost of production and R and D boost efficiency of Indian pharma companies leading to competitive exports. तो एक्सपोर्ट में जो है कॉम्पिटिटिव Price जो है ये कंपनियां रखती हैं, क्योंकि यहाँ पे एक्चुअली क्या है लो कॉस्ट पे जो है प्रोडक्शन होता है और आर एन डी जो यहाँ पे जो होती है वो बूस्ट करती है इनकी एफिशिएंसी। इंडियन ड्रग्स की अगर बात करें तो एक्सपोर्ट अच्छा खासा जो है आने वाले टाइम में जो है बढ़ता हुआ और दिखेगा, जिस तरीके की जो रिसर्च है उसको देखते हुए तो एक्सपोर्ट आने वाले टाइम में और भी बढ़ता हुआ दिख सकता है। लेकिन कहीं ना कहीं ये भी चीजें हो सकती हैं कि जिन कंट्रीज के अंदर ये कंपनियां जो हैं एक्सपोर्ट कर रही हैं तो कहीं ना कहीं उनकी जो एजेंसियां हैं, जो जांच एजेंसियां हैं जैसे यूएसएफडीए है, तो वो कहीं ना कहीं या कंट्री के जो बड़े-बड़े जो अधिकारी हैं वो एक्सपोर्ट पे कहीं आने वाले टाइम में कुछ थोड़ा बहुत मान के चलो अगर रोक लगाते हैं या कहीं कोई गड़बड़ देखने को मिलती है, तो ये कंपनियां हालांकि आने वाले टाइम में ये भी सोच रही हैं कि आप एक्सपोर्ट के हिसाब से अपना काम करें और कहीं ना कहीं डोमेस्टिक मार्केट में भी जो है अपने प्रोडक्ट्स को सेल आउट करना स्टार्ट, क्योंकि जहां पे एक्सपोर्ट अगर ज्यादा है और कहीं एक्सपोर्ट पे अगर कहीं कोई प्रॉब्लम होती है आगे, तो कहीं ऐसा ना हो कि बिजनेस ही सारा ठप हो जाए। तो यहाँ पे क्या है कि एक्सपोर्ट आप करें वो ठीक है, मार्केट सही है, एक्सपोर्ट बहुत जरूरी है, लेकिन कहीं ना कहीं डोमेस्टिक मार्केट में भी अपनी प्रेजेंस बनाने की जरूरत है। तो उस पे जो है company फोकस कर रही है। मैं आगे आपके सामने जो है वो चीज रखूंगा। अगर बात करें तो इंडिया जो है लार्जेस्ट प्रोवाइडर है generic drugs globally. India pharmaceutical sector supply करता 50% of global demand for various vaccines, 40% of generic demand in US and 25% of all medicine in the UK. Globally India rank करता थर्ड पे in terms of pharmaceutical production. तो देख सकते हैं एक अच्छी खासी मार्केट साइज है इंडिया में फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री की। एंड आने वाले टाइम में ये और ग्रो जो है होती हुई दिखेगी और जो है डिमांड जो है बढ़ती हुई दिखेगी, काफी तरीके की जो है और आर एन डी जो है होती हुई दिखेगी यहाँ पे। तो ये सारी चीजें अगर देखी जाए तो कहीं ना कहीं एक Future ब्राइट है अगर company अच्छे से जो है मैनेज करती है अपने आप को और एग्जीक्यूट करती है अपने प्लान्स को, उस तरीके से अगर देखा जाए तो देख सकते हैं India medical devices market stood 10.36 billion US dollar in FY20 and market expected to increase CAGR 37% from 2020 to 2025, 50 बिलियन डॉलर देख सकते हैं। तो आने वाले टाइम में आप देख सकते हैं यहाँ पे अगर मैं आपके सामने इंडियन फार्मास्यूटिकल एक्सपोर्ट की भी अगर बात करूं तो एक्सपोर्ट भी बढ़ता हुआ दिखेगा और कहीं ना कहीं जो है एक मेडिकल डिवाइसेस वो भी जो है बढ़ती हुई दिखेंगी। तो ये सारी चीजें अगर देखी जाए तो अब जैसे पीएम फार्मा विजन 2020 के थ्रू जो गवर्नमेंट का जो विजन है, government department of pharmaceutical aims to make India a major hub for end to end drug discovery. The Indian drug and pharmaceutical sector received cumulative FDI worth 18.12 US dollar billion, billion US dollar between April 2000. तो यहाँ पे अगर बात करी जाए, इन सारी चीजों को अगर देखा जाए, इन आंकड़ों को जो है देखा जाए, तो कहीं ना कहीं इंडिया आने वाले टाइम में और बढ़िया परफॉर्म करता हुआ दिखेगा। और कहीं ना कहीं ऐसी जो कंपनियां हैं जिनके मैनेजमेंट अगर अच्छे हैं और जो वाकई में जो है आने वाले टाइम में एक अच्छी परफॉर्मेंस दिखा सकते हैं, तो उन पे भी जो है दाव लगाया जा सकता है। जो इमर्जिंग कंपनियां हैं, जो छोटी-छोटी जो कंपनियां हैं, उनके अंदर कहीं ना कहीं अगर कोई बढ़िया अगर कंपनी अगर देखने को मिलती है तो उन पे जो है दाव लगाया जा सकता है, लेकिन with stop loss. Stop loss बहुत जरूरी है। जिस तरीके से आप देखेंगे इन्होंने जो पीएलआई स्कीम जो दी है ओवर फाइव, ओवर फाइव इयर्स के लिए, तो ये भी जो है सहारा देती हुई दिखेगी इस इंडस्ट्री को। अब ये सोचने वाली बात है कि ये कंपनियां किस तरीके से जो है आगे फोकस करती हैं और ये जो ग्रोइंग जो अपॉर्चुनिटीज हैं, ये जो पॉजिटिव अपॉर्चुनिटीज जो इनको जो मिल रही हैं, उनको ये किस तरीके से जो है कवर करते हुए दिखते हैं आने वाले Future में। अगर मैं इसकी बात करूं तो आप इसके फंडामेंटल्स अगर देखेंगे तो कुछ आपको जो है खास फंडामेंटल्स नहीं मिलेंगे। हालांकि 5 की ईपीएस है, 170 का मार्केट कैप है, ज्यादा बड़ी कंपनी नहीं है, 0.87 की डिविडेंड यील्ड है, 10 की फेस वैल्यू है। हालांकि अभी तो बड़ी-बड़ी जो कंपनियां हैं, कैडिला, सिप्ला, ओरोफार्मा, ल्यूपिन, सन फार्मा, उन्होंने ही जो है अपने लाइफ टाइम हाई को जो है अचीव नहीं किया है। हालांकि बात करें तो वो ही काफी जो है स्ट्रगल कर रही हैं कहीं ना कहीं। तो ये कंपनियां पॉसिबिलिटी है कि धीरे-धीरे करके जब लीडर्स जब चलने लगेंगे तो इनके अंदर भी जो है डिमांड आने वाले टाइम में आती हुई दिख सकती है, अगर बढ़िया परफॉर्म करते हैं तो। मैं आपको फिर कह रहा हूं कि अगर बढ़िया परफॉर्म करते हैं तो, ऐसा नहीं है कि लेना ही लेना है। अच्छा अगर परफॉर्मेंस आ रहा है, सही से अगर परफॉर्म कर रहे हैं, बढ़िया फंडामेंटल्स बन रहे हैं, तो आपको जो है उसमें धीरे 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 करके आप जो है उस पर बैट लगा सकते हो, क्योंकि ये इमर्जिंग कंपनीज हैं। कहीं ना कहीं बाद में सस्टेन अगर होती है तो अच्छा है, अगर सस्टेनेबिलिटी नहीं आती है तो फिर दिक्कत भी आने वाले टाइम में जो है आती हुई दिख सकती है। आपको Price बिहेवियर पे जो है काम करना है। तो यहाँ पे अगर बात करें तो आप देख सकते हैं।
मैं आपके सामने जो है थोड़ा सा और इनका जो है डेटा रखूं तो जिस तरीके से जो है मैनेजमेंट की कमेंट्री है, जिस तरीके से मैनेजमेंट जो बोल रहा है उस चीज को अगर देखें तो मैं आपके सामने जो है इनकी एक ईयर ऑन ईयर की परफॉर्मेंस देखें तो उसके हिसाब से देखें तो स्ट्रॉन्ग कंट्रीब्यूशन देखने को मिला है API सेक्टर से। रेवेन्यू ग्रोथ भी मिली है 19% की ईयर ऑन ईयर, एबिटडा भी इंक्रीज हुआ है, प्रॉफिटेबिलिटी भी जो है इंक्रीज होती हुई दिखी है। API सेगमेंट की अगर बात करें तो यहाँ पे जो है एक एक्सपोर्ट जो बढ़ता हुआ दिखा है 71% देख सकते हैं आप, 71% ईयर ऑन ईयर का जो है एक्सपोर्ट होता हुआ दिखा है। इन सारी चीजों को अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं मतलब एक्सपोर्ट लेवल बहुत ही ज्यादा है उस चीज को देखा जाए तो। तो देखते हैं, हालांकि जैसे ये बता रहे हैं ऑर्डर बुक इनके 300 मिलियन के आसपास की जो है ऑर्डर बुक भी है हाफ ईयरली एफ वाई 2022 तक। कुछ और न्यू लॉन्चेस भी करते हुए दिखेंगे। फॉर्मुलेशन बिजनेस में भी देखा जाए तो एक अच्छा खासा जो है ग्रोथ देखने को मिल रहा है। तो डोमेस्टिक टू एक्सपोर्ट में अगर देखेंगे तो thirty two seven, thirty seventy ratio है वो 25-75 का रेशियो जो है पहुंच चुका है। तो यहाँ पे जो है एक <clears throat> अच्छा खासा जो रेशो था उससे देखेंगे तो थोड़ा थोड़ा अब डोमेस्टिक की तरफ जो है रेशो खिसक रहा है, 70 का जो है रेशो हो गया अब एक्सपोर्ट लेवल पे। तो अगर ये सारी चीजें अगर ये ध्यान में रखेंगे तो वो काफी अच्छा रहेगा। जैसे इन्होंने बताया भी है, जैसे देख सकते हैं आप यहाँ पे, the company would keep focusing on key therapeutic area, efficient lifestyle disorders and export are expected to drive the growth momentum going ahead. तो यहाँ पे एक्सपोर्ट को भी जो है वो सोच रहे हैं कि एक्सपोर्ट जितना ज्यादा जो बढ़ रहा है उसको कहीं ना कहीं एक इंडिया की मार्केट में भी जो है देखा जाए, कहीं ना कहीं हमारी इंडिया की मार्केट में भी जो है डिमांड बढ़ती हुई दिखे, क्योंकि यहाँ पे जैसे कि it was tactically decided to restrict export of formulation in a quarter to FY22 due to unfavorable market conditions. तो एक्सपोर्ट कहीं अगर रोकता है जो कि और higher raw material cost, freight cost, तो ये सारी चीजें देख के कि अगर डिमांड अगर डोमेस्टिकली है तो वहां पे क्या है कि एक आप संभाल लोगे अपनी कंपनी को, अपना जो है एक रेवेन्यू है, जो प्रॉफिटेबिलिटी है उसको आप संभाल सकते हो। <clears throat> ये सारी चीजें मैनेजमेंट भी सोच के चल रहा है और कहीं ना कहीं इन सारी चीजों को जो है मैनेजमेंट देखेगा। जैसे ये बोल भी रहे हैं कि their strategy over medium to long term remains to focus on API export and domestic formulations and simultaneously strengthen their balance sheet as well. <clears throat> तो देखते हैं किस तरीके से जो है कंपनी काम करती है। और यहाँ पे जो है मैं आपके सामने अगर इनकी परफॉर्मेंस रखूं तो आप एक बार परफॉर्मेंस देखें। एक बार मैं डिविडेंड ट्रैक रिकॉर्ड आपके सामने रखूं तो डिविडेंड ट्रैक रिकॉर्ड हालांकि आपको रेगुलर देखने को मिलेगा, 2020 में जस्ट ओनली नहीं दिया है। रेवेन्यू रेवेन्यू देखेंगे तो 2017 से 2020 तक हालांकि कुछ भी खास देखने को नहीं मिला है, लेकिन 2021 में देखेंगे तो इसने भी बढ़िया परफॉर्मेंस दिखाई है, जैसे और जो API कंपनियां हैं उन्होंने दिखाई थी, तो थोड़ा बहुत इसने भी जो परफॉर्म दिखाई है। प्रॉफिटेबिलिटी है ही नहीं यहाँ पे देखेंगे तो 17-18 में जीरो है, 19 में देखेंगे तो थोड़ा बहुत प्रॉफिटेबिलिटी आई है, तो 20 में जो है अच्छा खासा इन्होंने लॉस भी किया है। 2021 में फिर दोबारा से जो है थोड़े हालात इनके सुधरते हुए दिख रहे हैं।
लॉस अगर डेप्ट की बात करेंगे तो डेप्ट जम के है अभी तो। तो डेप्ट हालाँकि धीरे धीरे रिजोल्यूशन ये सोच रहे हैं, कर रहे हैं, लेकिन देखने वाली बात है कैसे जो है आगे डेप्ट का रिजोल्यूशन भी करते हैं। रेवेन्यू यहाँ पे देखेंगे तो एक लमसम सा रेवेन्यू देखने को मिलेगा। प्रॉफिटेबिलिटी के हिसाब से देखेंगे तो जस्ट ओनली टू सीआर की जो है प्रॉफिटेबिलिटी अभी आई है दो क्वार्टर के अंदर। और अगर इसको अगर कंपेयर करेंगे यहाँ से तो यहाँ चार क्वार्टर चार करोड़ की प्रॉफिटेबिलिटी है 2021 के अंदर। तो दो क्वार्टर, दो करोड़ तो कम से कम जो है वो लेके आए हैं। अब देखने वाली बात यह है कि आने वाला क्वार्टर कैसा रहने वाला है, तो आने वाले क्वार्टर की पॉसिबिलिटी है कि <clears throat> कहीं ना कहीं वो ज़ीरो पे रह सकता है। तो लेकिन कहीं ना कहीं मुझे लग रहा है कि ये कंपनी धीरे धीरे करके कुछ एक अच्छा खासा एक आने वाले टाइम में प्रॉफिट अर्निंग जो है बना सकती है, बढ़ा सकती है, कर सकती है। तो ये सारी चीजें अगर पॉजिटिव रेंज में अगर सोचेंगे और यहाँ पे देख सकते हैं मैनेजमेंट जो है अपनी यहाँ पे देखेंगे तो स्टेक को जो है बढ़ा रहा है। पब्लिक प्रमोटर्स के पास में सारी की सारी होल्डिंग है, ये सारी चीजें देखी जाए तो नाइन के आसपास की आरओई है, डेप्ट अच्छी खासी है। डेप्ट एक तो जो है इसमें एक यहाँ पे दिक्कत कर सकता है और क्योंकि मेंटेन करने के लिए डेप्ट बहुत कम होनी चाहिए। कोविड की सिचुएशन में हालाँकि इनके बिजनेस ठीक ठाक जो है चलते हुए दिख रहे हैं, रिवाइवल जो है आता हुआ दिख रहा है। अब ये रिवाइवल कितना सस्टेन करता है ये देखने वाली बात है। अगर सस्टेन नहीं हो पाता है तो मेरे हिसाब से आप निकल भी सकते हो, कोई ऐसी दिक्कत की बात नहीं है, या आप ना भी खरीदो कोई प्रॉब्लम नहीं है। अपने टॉप लेवल की जो है कंपनियों को देखो, उनको खरीद सकते हो, और अगर रिवाइवल आता है तो आप बैट भी जो है लगा के देख सकते हो। फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो आप लाइक जरूर करिएगा। अगर आपने हमारे चैनल को तो सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लें, और अगर आप हमारे मेंबरशिप प्रोग्राम से कनेक्ट होना चाहते हैं तो आप हमें टेलीग्राम चैनल पर कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। स्टॉक का चार्ट पैटर्न देखोगे तो स्टॉक ने जो है अपना लाइफ टाइम हाई लगाया 2016 के अंदर। यहाँ भी कंसोलिडेशन खूब देखने को मिला है, फिर यहाँ से जो है स्टॉक ऊपर भागा भी है। लेकिन अब यहाँ पे अगर आप देखोगे तो इसने जो है डबल टॉप के आसपास का जो है ये डबल टॉप सही जो है लगाया है यहाँ पे मंथ ऑन मंथ बेसिस पे, तो 137 के आसपास का जो है डबल टॉप लगा है, वहीं से जो है स्टॉक दोबारा से जो है करेक्ट होता हुआ दिखा है। तो अब करेक्शन देखनी पड़ेगी क्योंकि यहाँ पे अच्छा खासा वैसे कंसोलिडेशन है। तो अभी के हिसाब से देखा जाए तो यही बेस है, 50% के आसपास का जो है बेस है 195 रुपीज के आसपास का। <clears throat> ये एक अनब्रेकेबल बेस होना चाहिए। अगर ये वाला बेस अगर ब्रेक होता है तो स्टॉक में फिर कोई आगे आने वाले टाइम में फिर एक जो है यही बेस बचेगा जो 80 के आसपास का है। तो यहाँ पे यही आप सोच के चलें, स्टॉक जो है इस वाले जो है बेस को ब्रेक ना करे। तो ये अगर आप यहाँ पे जो अपना स्टॉप लॉस आपको जो लगाना है वो लगाना है 95 का। 95 के स्टॉप लॉस के साथ में आप जो है पकड़े रह सकते हैं। यहाँ पे थोड़ा बहुत ही अगर ये कंसोलिडेशन करता है कोई बात नहीं है, लेकिन Future में अगर देख सकते हैं, अगर आप Future के हिसाब से चलते हैं तो आप क्वार्टर क्वार्टर के हिसाब से जो है इसको पकड़ें। जैसे जैसे Result इनके अच्छे आते चले जाएं आप थोड़ा थोड़ा अपनी स्टेक को बढ़ाते चले जाएं, और Result अगर अच्छे नहीं आते हैं तो आप उल्टा भी कर सकते हो, अपनी स्टेक को निकाल सकते हो।
वो ज़्यादा अच्छा परफॉर्म करेगा। और यही स्ट्रेटेजी जो है ऐसे स्टॉक्स के लिए अच्छा परफॉर्म जो है एक आप जो है राइड कर सकते हो अगर ऐसी स्ट्रेटेजी अगर आप जो है इस स्टॉक के साथ में रखते हो। लेट्स से एग्जांपल अगर आपको जो है स्टॉक में अगर एक पैसा लगाना है तो आप एक स्टॉक अभी डाल के डाल दो, चाहे एक ही डालो, चाहे दो डालो, चाहे दस डालो। फिर आने वाले क्वार्टर देखो, दो करोड़ आता है, एक करोड़ से दो करोड़ अगर जाता है तो फिर आप उसमें और थोड़ा डाल दो। फिर अगर वो थोड़ा और दो करोड़ के आसपास अगर नेक्स्ट क्वार्टर में भी आता है तो फिर थोड़ा और डाल दो। इस तरीके से क्वार्टर क्वार्टर के हिसाब से आप जो है चलो, वो ज्यादा अच्छा है। क्योंकि इन स्टॉक्स में कभी भी आप देखेंगे तो एक एक डेढ़ डेढ़ दो दो साल जो एक ही जगह पे फिर ये खड़े भी हो सकते हैं। परफॉर्मेंस हालांकि दिखा रहा है अच्छी खासी, यही कंसोलिडेशन का एरिया है बस। ये कंसोलिडेशन का एरिया अगर निकल जाता है, यहाँ पे अगर जो ब्रेकआउट दे दिया जाता है, ये स्टॉक भाग सकता है। इसमें देख सकते हैं आप, यहाँ भी जो है इसने ब्रेकआउट दिया, फिर से नीचे आया, फिर कंसोलिडेशन देखने को मिला है, फिर से ब्रेकआउट देने गया है, वहीं तक पहुंचा है, फिर से नीचे आया है। तो यही जो दबाव जो आ रहा है, ये दबाव जो है ये सहन नहीं कर पा रहा है, और ये दबाव ही अगर ये निकाल नहीं पाएगा तो स्टॉक यहाँ से जो है निकल नहीं पाएगा। ये सारी चीजें जो आप ध्यान में रखो, उसी तरीके से जो आप इस पे जो है अपना एक स्ट्रेटेजी अपनाओ, वो ज्यादा अच्छी है। अपना भी एनालिसिस एक बार जरूर कर लो, उसके बाद ही स्टॉक को बाई सेल या होल्ड करो। Thank you.